परिचय रात में आपकी मा ने आपसे दूद की बोतल को फ्रिज में रखने को कहा, लेकिन आप उसे रखना भूल गए. अगली सुभा आप देखते हैं कि दूद खराब हो चुका है. क्या आप खराब दूद से बढ़िया दूद को वापस प्राप्त कर सकते हैं? जी नहीं. तो आईए ऐसे ही परिवर्तनों के बारे में इस पार्ट में जाने. उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. रासायनिक परिवर्तन का वर्णन करना, रासायनिक परिवर्तन का उदारन देना. रासाइनिक परिवर्तन कोईले को जलाना, दूद का खराब होना, लोहे का जंद लगना और तांबे पर हरी जिल्ली का बनना रासाइनिक परिवर्तन होते हैं रासाइनिक परिवर्तन की विशेश्टाएं आपने अपनी मा को आटे की लोईयों से पूड़ी बनाते जरूर देखा होगा क्या आप पूड़ी से लोई वापस प्राप्त कर सकते हैं? नहीं, यह रसायनिक परिवर्तन किसी भौतिक साधन से उत्क्रमित नहीं किया जा सकता रसायनिक परिवर्तन के उधारण बच्चो, आप अपने दैनिक जीवन में बहुत से रसायनिक परिवर्तन देख सकते हैं क्या आपने लोही के गेट या पाक में पड़ी लोही की बेंच पर भूरे रंग की जिल्ली देखी है? इस भूरी जिल्ली को जंग कहते हैं और इस प्राक्रम को जंग लगना कहते हैं इस जंग का रसायनिक नाम है आईरन आकसाइड जंग से बचाओ जंग धीरे धीरे लोहे से बनी धात्वों को खत्म कर देता है आपने देखा होगा कि खिडकी या बालकनी में लगी लोहे की जाली में रंग लगा होता है ये लोहे को जंग लगने से बचाता है अता हम लोहे को नम आकसीजन या पानी के संपर्क से बचा कर जंग लगने से बचा सकते हैं रंगाई, ग्रीज और तेल लगाना लोहे पर जिंक की परचड़ा कर जिसे यश्यद लेपन यानी गैल्विनाइजेशन कहते हैं और क्रोमियम की परचड़ा कर जंग से बचाया जा सकता है। मैगनीशियम की एक पट्टी लीजिए, इसके एक सिरे को लौके करीब ले जाएए या एक विलक्षन सफेद रोशनी के साथ जलता है और भुरभुरी राख यानी मैगनीशियम आकसाइड शेश बच जाती है। इस राख का गुन मैगनीशियम से भिन होता है, आताहा मैगनीशियम का जलना एक रासाइनिक परिवर्तन है। रासाइनिक परिवर्तन के उदहरन जब मैगनीशियम आउकसाइट का जल में विलाय होता है तो मैगनीशियम हाइडरॉकसाइट प्राप्थ होता है जो लाल लिटमस को नीला कर देता है इससे पता चलता है कि मैगनीशियम हाइडरॉकसाइट की प्रकृतिक चारगिये होती है रासाइनिक परिवर्तन के उदाहरन आईए एक प्रयोग करें एक बीकर में एक चम्मच कौपर सर्फेट लें लगतार हिलाते हुए इसमें 100 मिलिलीटर पानी मिलाएं इस विलियन में कुछ बूंदें सर्फियोरिक अमलकी मिलाएं आपको नीले रंग का एक विलियन मिलेगा इसमें लोहे की एक कील डालें कुछ समय बाद विलियन का रंग हरा हो जाएगा और लोहे की कील पर भूरे रंग की एक परत चढ़ जाएगी ये परिवर्तन आईरन सल्फेट विलियन और कौपर बनने के कारण हुए है रासाइनिक परिवर्तन के उदाहरन, छात्रो, सिर्का और बेकिंग सोडा हमारे रसोई में आसानी से फ्राप्थ हो जाते हैं एक पियाले में थोड़ा सा सिर्का लीजिए इसमें एक चुटकी बेकिंग सोडा मिलाएगे आप फुसफुसाहट की आवाज सुनेंगे और इससे बुलबुले बाहर आते देखेंगे इससे उत्पन्य हुई गैस कारवन डायॉकसाइड है रासाइनिक परिवर्तन के उदाहरन उप्रोग्त प्रयोग में यदि कारवन डायॉकसाइड चूने के पानी से गुजरती है तो चूने का पानी दूदिया हो जाता है रासाइनिक परिवर्तन का प्रयोग छात्रों, क्या आप हमारे जीवन में रासाइनिक परिवर्तन के महत्व को जानते हैं? ये आयस्क से धातू निकालने दवाईयों के निर्मान, कृत्रिम और उप्योगी वस्तुएं जैसे साबुन और प्लास्टिक, फाइबर, खेती के लिए खाद और कीट नाशक में उप्योगी है सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संशेप में दोहराएं रासाइनिक परिवर्तन के दोरान नया पदार्थ बनता है, जिसके गुण मूल पदार्थ से सर्वता भिन होते हैं लोही का जंग लगना ऑक्सीजन और जल की उपस्थिती में होता है जंग का रासाइनिक नाम हाइड्रेटिट आइरन ऑक्साइड है मैगनीशम ऑक्साइड का जल में विलाई होने पर मैगनीशम हाइड्र ऑक्साइड का निर्मान होता है, जिसकी प्रकृती चार किये होती है कार्बन डायोकसाइड चूने के पानी को दूदिया कर देता है रासाइनिक परिवर्तन दवाईयों, साबुन, खाद, कृत्रिम पदार्थ के निर्मान, अयस्क से धातू निकलने त्यादी में उप्योगी होते हैं